तो guys स्वागत है तुम लोगो फिर से pumpkin panic में जहां पर आज मैं तुम लोगो इस game के related बहुत सारे tips देने वाला हूँ tips नहीं बतले इसमें जितने सारे भी monster है उन सारे के बारे में बताने वालों कौन सा कैसा है तो इसलिए video पूरी देखो तो हमारा जो पहला monster है उसको मैं बोलता हूँ नंगा slenderman और इस game में उसका नाम है skin walker यह बार वर आपको day या night दोनों टैम देखने को मिल जाएगा जब भी एक डरावनी music बजना लगे तो आपको घर अंदर घुच जाना है और यह पीछे से आएगा तीन से चार बार और य लेकिन जब तुमको यह आला sound सुनने मिले उसके बाद तुम्हें समझ लेना कि यह चला गया उससे पहले तुमको घर से बाहर नहीं निकलना वह मार देगा बनना तो अगले monster का नाम है shadow demon यह तब आता जब तुम इस cabin में बहुत जादा time spend करते हो यहां पर तुम वह तीन candle दिख रहा जो कि दीरे-दीर एक-एक करके बुझते रहता है तो रात को जब आप लोग cabin में बचने के लिए आते हो तो धीरे-दीरे यह तीन candle एक-एक करके बुझने लग जाता है और जैसे तीसरा candle बुझ जाता है यह जो खटिये के नीचे से spawn हो जाता अपना shadow demon और तु रात होने पर तुमको एक music box सा sound सुना देगा कुछ इस टाइप से और तुमको इस sound को पीछा करते हुए एक clown मिलेगा और इस clown से तुमको इस balloon को लेने में यह music 40 seconds तक रहेगा अगर 40 seconds के अंदर नहीं पहुच पागे ति यह clown चले जाए और तुमको balloon नहीं मिलेगा फिर उस होगे तो यह blue वाला जो clown हो तुमको मार देगा और इससे बचने का कोई तरीका नहीं है तो अगला जो monster है उसको बलते है well monster यह तुमको कुछ करेगा तो नहीं बस यह थोड़ो सा डराएगा तम जब भी रात को पानी बरों को welcome है और बहुत टाइम तक खड़े रहों तो अ लेकिन जैसी यह तुमारे पास आगा यह एक दम से monster में बतल देगा और तुमको यह जिन्दा मार देगा लेकिन इसके बजने का एक तरीका कि आप cabin के अंदर छुपे रहों और जब यह cabin के पास आगा अगर आप दरवादा खोल दोगे तो यह अपने original form में आके भाग तो यही ते कुछ monster pumpkin panic के अगर तुमको यह वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को like करो चैनल को subscribe करो और कमेंट बता दो कि next इस वीडियो पर तुमको क्या देखने की